Hello everyone, welcome to study power. आज आपके लिए लाए हैं भारत के संविधान के ऐतिहासिक विकास का सारांश। bharat ka samvidhan, विश, इसकी विषय सूची है भारत के संविधान का ऐतिहासिक विकास। इसके बाद है भारत में ब्रिटिश शासन की समय रेखा, मतलब कब तक ब्रिटिश शासन रहा। उसके बाद है ब्रिटिश सरकार और उनके प्रांतों के दौरान जो महत्वपूर्ण अधिनियम पारित हुए। देखिए, भारत के संविधान की बात करें तो आपको सबसे पहले पढ़ने के लिए मिलेगा भारत के संविधान में जो 1773 से 1885 का जो अधिनियम था उसको इसकी रीढ़ मानी जाती है संविधान की। और इसके बाद भारत का एक और नियम है कब, 1858 से 1947। तो ये दोनों इम्पोर्टेंट रोल निभाते हैं भारत के संविधान में। यहाँ से नींव मानी जाती है भारत के संविधान की। भारत के संविधान का ऐतिहासिक विकास, देखिए इसमें क्या हुआ है, जब ब्रिटिश शासन आया था तब उसके 200 साल जो थे, मतलब उनने जब रूल किया 200 इयर्स, तो उसमें से देखिए पहले तो कंपनी ने अपने नियम वगैरह लागू किए, फिर सन सत्तावन की क्रांति के बाद फिर जो ब्रिटिश क्राउन है उसने नियम बनाए और इतने बड़े देश को नियंत्रित करने के लिए अधिनियम पारित किए इन लोगों ने, क्योंकि बगैर अधिनियम के तो इतनी सारी जनता को रूल करना बहुत ही मुश्किल होता है। तो इस कारण से नियम बनाए, अधिनियम बनाए, कैसे इन पे शासन करना है, ये सब इनने नियम कानून बनाए। तो देखिए जैसे यहाँ लिखा है, भारत में ब्रिटिश शासन के 200 वर्षों के दौरान कंपनी और क्राउन नियमों क्राउन नियमों दोनों के तहत इस विविध विशाल भूमि को बेहतर ढंग से नियंत्रित करने के लिए विभिन्न अधिनियम पारित किए किए गए। ये अधिनियम देश की वर्तमान राजनीतिक संरचना और विभिन्न संवैधानिक प्रावधानों को बहुत प्रभावित करते हैं। ये देखिए, ये है इम्पोर्टेंट पॉइंट, भारत में ब्रिटिश शासन की समय रेखा। इसमें क्या है, ये कंपनी ने जो नियम चलाए थे, ये ये एक तो था 1773 का ये रेगुलेटिंग एक्ट था, है ना, और 1857 ये किसके द्वारा चलाए गए थे, जो ब्रिटिश कंपनी थे उनके द्वारा ये नियम लागू किए गए थे। उसके बाद जब सन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी तो उसके बाद क्राउन ने रूल करना शुरू किया था, तो इसने अपने अधिनियम अलग से चलाए थे 1858 से 1947 तक, जब तक अपना देश आज़ाद नहीं हो गया। देखिए यहाँ देखने को मिलेगा कि bharat ka samvidhan का vikas कैसे कैसे हुआ। तो सबसे पहले 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट, ठीक है, उसके बाद देखिए यहाँ ऐसा चलता जा रहा है क्रम से। इसके बाद क्या आया, 1784 का पिट्स इंडिया एक्ट, फिर आया 1813 का चार्टर्ड अधिनियम, फिर 1833 का चार्टर्ड अधिनियम, उसके बाद 1853 का चार्टर्ड अधिनियम। यहाँ तक तो ब्रिटिश की जो कंपनी थी, ब्रिटिश कंपनी, उसने रूल किया। अब यहाँ से शुरू कर दिया ब्रिटिश क्राउन ने, है ना, अपना मतलब ब्रिटिश क्राउन ने अपना अधिनियम यहाँ से लागू करना शुरू कर दिया, क्योंकि शासन उसने हाथ में ले लिया था। तो 1858 का भारत शासन अधिनियम, इसके बाद 1861 का भारत परिषद अधिनियम, इसके बाद भारतीय परिषद अधिनियम 1892, इसके बाद आया भारतीय परिषद अधिनियम 1909। फिर आगे चलें तो फिर है भारत शासन अधिनियम 1990, है ना, 1919। इसके बाद है 1935 का भारतीय शासन अधिनियम। देखिए इन सब के बारे में आपको और जानकारी नीचे दी जाएगी, अभी आप इतना ही समझ लें। इसके बाद है भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947। तो ये सारे रूल्स इन लोगों ने, ये सारे अधिनियम लाए, है ना। तो अपना संविधान ये समझ लीजिए कि यहाँ से स्टार्ट हो गया था। चलिए तो देखिए यहाँ आ गया है पूरा डिटेल में। ब्रिटिश भारत और उसके प्रांतों के दौरान पारित किए गए महत्वपूर्ण अधिनियम कौन-कौन हैं। भारत में अधिनियम 1773 रेगुलेटिंग एक्ट 1858, है ना। तो सबसे पहले हम जानेंगे रेगुलेटिंग एक्ट 1773 की अधिनियम की क्या इसकी विशेषताएं थी, है ना। देखिए इसमें जो कंपनी के मामलों को नियमित करने के लिए ये पहला इनका प्रयत्न था, प्रयास था। यहाँ लिखा है यह अधिनियम भारत में कंपनी मामलों को नियमित करने का पहला प्रयास था। इसमें भारत में केंद्रीय प्रशासन की नींव रखी, है ना, कि शक्ति एक पर्टिकुलर हाथ में ली जाए, है ना, एक उसका केंद्र हो, फिर बाकी अलग-अलग जगह छोटे-छोटे उसके रूलर्स रहते हैं, तो उन पर एक बड़े, जैसे अपने यहाँ पे पीएम रहते हैं, फिर हर स्टेट के सीएम रहते हैं, ऐसे फिर शक्तियाँ बटी रहती हैं, लेकिन मेन कौन रहता है, जो अपना देश का प्राइम मिनिस्टर। तो ऐसे ही यहाँ केंद्रीकृत ये केंद्रीय प्रशासन की इसमें नींव आई, है ना।
इसके बाद बंगाल के गवर्नर, बंगाल के गवर्नर जनरल बने, ठीक है। ये इन लोगों ने यहाँ चेंज कर दिया था, पहले ये सिर्फ बंगाल के गवर्नर थे, फिर इनको बंगाल के गवर्नर जनरल का पद दे दिया गया, है ना। लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग बंगाल के पहले गवर्नर जनरल थे, है ना। बंगाल के गवर्नर जनरल की सहायता के लिए चार सदस्यों की कार्यकारी परिषद बनाई गई। देखिए आप ये पॉइंट याद ध्यान से सुन लेंगे ना तो आपको बहुत हेल्प मिलेगी किसी भी एग्ज़ाम के लिए, और इनसे क्वेश्चन बहुत आते हैं, ख़ास तौर पे यदि आप Mppsc की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए ये टॉपिक आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ना। तो ध्यान से सभी पॉइंट्स को सुने, बस आप दो से तीन बार इसको सुन ही लेंगे ना तो आपको बहुत कुछ इसमें से याद रहने वाला है, है ना। तो चलिए नेक्स्ट पॉइंट है, बंगाल के गवर्नर जनरल के अधीनस्थ मद्रास और बॉम्बे प्रेसिडेंसी के गवर्नर जनरल सॉरी गवर्नर्स बनाए गए इनके अंडर में, है ना। बंगाल के गवर्नर जनरल जो थे उनके अधीनस्थ थे कौन-कौन? मद्रास और बॉम्बे प्रेसिडेंसी के गवर्नर्स। एक मुख्य न्यायाधीश और तीन अन्य न्यायाधीशों के साथ कलकत्ता में सर्वोच्चतम सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किया इन लोगों ने। कब? ये 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट ही चल रहा है अभी, है ना, बिल्कुल याद रखें इसको, नहीं तो आप लोग कहीं भटक जाएं। उसके जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं वो चल रहे हैं। इसके बाद आप देखें तो कंपनी ने, जो कंपनी है, कंपनी के नौकरों को किसी भी निजी व्यापार में लिप्त होने और स्थानीय लोगों से रिश्वत लेने से जो प्रतिबंध किए गए, इनने प्रतिबंध लगाए। जैसे कि आप अभी देखेंगे तो जो भी गवर्नमेंट जॉब में रहते हैं, जो भी गवर्नमेंट जॉब में रहते हैं वो अपना अलग से कोई मतलब बिजनेस नहीं कर सकते अपने नाम से, है ना। तो ऐसे ही पहले ये जो नियम बनाए गए थे। इसके बाद लास्ट पॉइंट है, भारत में अपने राजस्व, नागरिक और सैन्य मामलों के बारे में ब्रिटिश सरकार को रिपोर्ट करने के लिए कंपनी के निदेशक कंपनी के लिए प्रावधान किए गए या किया गया। चलिए इसके बाद आता है संशोधन या निपटान अधिनियम 1781 अधिनियम की विशेषताएं। इसमें क्या है देखिए, यह अधिनियम विनिमय अधिनियम 1773 में संशोधन करने के लिए पारित किया गया था। अभी भी बहुत से संविधान संशोधन होते रहते हैं।
नेक्स्ट पॉइंट है, सर्वोच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में गवर्नर जनरल और उनकी परिषद की रक्षा की। इसके बाद नौकरों को उसके अ, अ, मतलब जो आधिकारिक कार्यों के लिए उपनियुक्ति भी प्रदान की। नेक्स्ट पॉइंट है, सर्वोच्च सर्वोच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र से कंपनी के राजस्व से संबंधित मामलों को छूट दी गई। किया गया था जो प्रांतीय न्यायालय हैं और परिषदों के बारे में विनियमों को तैयार करने के लिए गवर्नर जनरल और उनकी परिषद को अधिकार दिया। मतलब कि ये नियम बनाएंगे और ये मतलब उनकी परिषदों को एक नियम बनाकर उनको बता देंगे, तो उनके लिए किसको पारित किया गया था? गवर्नर जनरल को। अब पिट्स इंडिया एक्ट 1784 अधिनियमों की क्या विशेषताएं थीं? तो इसमें क्या था, डबल सरकार की एक प्रणाली स्थापित की गई है ना। देखिए जैसा कि अभी भी हमारे यहाँ भी, भी द्वैत शासन चलता है, एक तो केंद्रीय शासन और एक राज्यीय शासन, है ना। तो ऐसे ही यहाँ डबल सरकार की प्रणाली स्थापित की गई थी। इसके बाद क्या हुआ, अपने वाणिज्यिक मामलों का प्रबंधन करने के लिए कोर्ट ऑफ डायरेक्टर के लिए प्रदान किया गया, जबकि बोर्ड ऑफ कंट्रोल नामक एक नए निकाय, जो निकाय था, निकाय ने अपने राजनीतिक मामलों का प्रबंध किया। इसके बाद देखें तो भारत की ब्रिटिश संपत्ति के नागरिक और सैन्य संचालन और राज और राजस्व की निगरानी और नियंत्रण के लिए नियंत्रण बोर्ड को अधिकार दिया। यहाँ पर एक नियंत्रण बोर्ड बनाया गया। अब अधिनियम का क्या महत्व है, देखिए पहली बार भारत में ब्रिटिश क्षेत्र के रूप में कंपनी ने नियंत्रण में, मतलब कंपनी ने क्या किया था, अपने नियंत्रण में भारतीय क्षेत्र को स्वीकार किया कि भाई अब ये हम इस पे रूल करेंगे। पहले तो वो व्यापार व्यापारिक रूप से कार्य करते थे तो उन्हें कोई लेना देना नहीं था कि चल क्या रहा है, है ना। अब इन लोगों ने क्या किया कि शासन किया, तो ये भारत को है ना एक हिसाब से ये मानने लगे थे भाई ये हमारे अधीन है और इस पर हमें अपने हिसाब से रूल करना है, इसकी क्या कमियां हैं उनको दूर करना है और क्या-क्या अच्छे नियम कानून लागू करें, नियम लागू करें जिससे अच्छे से ये चल सके, है ना। तो पहली बार ये क्या हुआ, इन लोगों ने अपना शासन शुरू किया, है ना। इसके बाद क्या हुआ, ब्रिटिश सरकार भारत में कंपनी के मामलों और प्रशासन की सर्वोच्च नियंत्रक बन गई। इसके बाद जो एटीन फिफ्टी सेवन की जो क्रांति हुई थी उसके बाद से ये इसने भी इसको मतलब ब्रिटिश क्राउन ने रूल करना स्टार्ट कर दिया। 1793 का चार्टर्ड एक्ट, इसमें क्या क्या मतलब जो इसकी विशेषताएं थी और क्या क्या इसमें कार्य वो हुए थे, अधिनियम लाए गए थे, उनके बारे में बताया गया है। इसमें क्या हुआ था, इस अधिनियम ने भारत में ब्रिटिश क्षेत्रों पर कंपनी का शासन जारी रखा। इसके अगले बीस इसके अगले बीस वर्ष तक भारत में कंपनी के व्यापार एकाधिकार को जारी रखा गया कि मतलब इस पे कंपनी का ही एकाधिकार रहेगा यहाँ पर व्यापार करने के लिए। इसके बाद अधिनियम के स्थापित अधिनियम ने स्थापित किया कि क्राउन विषयों द्वारा संप्रभुता का अधिग्रहण क्राउन की ओर से है और अपने आप में ही नहीं, जिसमें स्पष्ट रूप से कहा गया था कि कंपनी के राजनैतिक कार्य ब्रिटिश सरकार की ओर से थे। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, कंपनी के लाभांश को 10% तक बढ़ाने की अनुमति दी गई। इसमें गवर्नर जनरल को अधिक अधिकार दिए गए थे। वह कुछ परिस्थितियों में अपना परिषद के निर्णय को ओवरराइट कर सकता था, है ना, जो गवर्नर जनरल था। इसके बाद उन्हें मद्रास और बॉम्बे के राज्यपालों पर भी अधिकार दिया गया था, वो अपन ने पढ़ा था अभी, है ना। इसके बाद जब गवर्नर जनरल मद्रास और बॉम्बे के मौजूद में मौजूद था तो वह मद्रास और बॉम्बे के राज्यपालों पर अधिकार जताता था। इसके बाद देखें, बंगाल के गवर्नर जनरल की अनुपस्थिति में वह अपनी परिषद के असैनिक सदस्यों में से एक अध्यक्ष नियुक्त कर सकता था कि भाई। चलिए इसके बाद देखें तो जो नियंत्रण बोर्ड की संरचना बदल गई। इसमें एक राष्ट्रपति और दो जूनियर सदस्य होने चाहिए, जो जरूरी नहीं कि प्रीवी काउंसिल के सदस्य हों। मतलब ये होने के लिए राष्ट्रपति और जूनियर सदस्य होने के लिए ये ज़रूरी नहीं है कि वो प्रीवी काउंसिल के ही सदस्य हों। अब ये प्रीवी काउंसिल क्या है?
देखिए, प्रीवी काउंसिल क्या है? यह एक ऐसा शब्द है जिसका प्रयोग विधि या कानून के क्षेत्र में किया जाता है। किसी भी देश के राष्ट्रीय अध्यक्ष को या जो भी संस्था सलाहकार या सलाह मांगते हैं, सलाह मांगने के लिए योग्य हों, उनको सलाह देने के लिए एक संस्था होती है, उसे प्रीवी प्राइवेट का लघु रूप कहा गया है। यहाँ पे प्रीवी इसका शॉर्ट फॉर्म है ना।
इसके बाद नेक्स्ट है स्टाफ और बोर्ड ऑफ काउंसिल का वेतन भी अब कंपनी से वसूल किया जाएगा। अब कंपनी ही इनको वेतन देगी। जैसे हमारे यहाँ सरकार हम लोग को वेतन देती है, जो भी मतलब गवर्नमेंट सेक्टर में रहते हैं, पुलिस हों, Patwari हों, जिनके अभी वैकेंसी आ रही है, मतलब वैकेंसी आई है, है ना। इसके बाद Mppsc, मतलब जो भी गवर्नमेंट जॉब में रहते हैं उनके लिए जो सैलरी प्रोवाइड करवाते हैं वो हमारी गवर्नमेंट करवाती है। ऐसे ही इस टाइम पर यहाँ जो कंपनी है वो इनको वेतन देती थी। ये इन दोनों को स्टाफ और बोर्ड ऑफ काउंसिल को वेतन कौन देता था? कंपनी, है ना। इसके बाद देखें, सभी खर्चों के बाद कंपनी को ब्रिटिश सरकार को सालाना भारतीय राजस्व में पाँच लाख रुपए का भुगतान करना पड़ता था। अब कंपनी यहाँ से कमाती भी थी तो वो पाँच लाख रुपए भारतीय राजस्व में जमा भी करती थी। इसके बाद कंपनी के वरिष्ठ अधिकारियों को बिना अनुमति के भारत छोड़ने से रोक दिया गया था। मतलब कि कोई भी जब तक परमिशन नहीं मिलेगी ये अधिकारी भारत नहीं छोड़ सकते। अगर उन्होंने ऐसा किया तो उन्हें इस्तीफ़ा, उनसे मतलब इस्तीफ़ा मांग लेते थे। और यदि कोई भारत छोड़ देता था तो ये मान लिया जाता था कि भाई तुमने इस्तीफ़ा दे दिया है। कंपनी को भारत में व्यापार करने के लिए व्यक्तियों और कंपनी के कर्मचारियों को लाइसेंस देने का अधिकार दिया गया। इसके बाद इसे विशेषाधिकार या देश व्यापार के रूप में जाना जाता था कि भाई इनको एक अधिकार है कि ये मतलब व्यापार कर सकते हैं, इनको लाइसेंस दे दिया गया था, कर दिया। इस अधिनियम ने कंपनी के राजस्व प्रशासन और न्यायपालिका के कार्यों को अलग कर दिया, जिससे मॉल अदालत या राजस्व अदालतें विकसित हुईं। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है चार्टर्ड अधिनियम 1813 अधिनियम की क्या विशेषताएं हैं। इसमें क्या है, चाय के व्यापार और चीन के साथ व्यापार को छोड़कर भारत में कंपनी के व्यापार एकाधिकार को समाप्त कर दिया, है ना। सिर्फ ये व्यापार छोड़ के बाकी जो एकाधिकार था उसको समाप्त कर दिया गया। भारत में आने और भारत में धार्मिक जागृति शुरू करने के लिए ईसाई मिशनरियों को अनुमति दी, है ना। इसके बाद भारत में स्थानीय सरकारों को भारत के लोगों पर कर लगाने के लिए अधिकृत किया। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है चार्टर्ड अधिनियम 1833। इसमें क्या हुआ, बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बनाया।
और उनमें सभी नागरिक और सैन्य शक्तियों को निहित किया कि वो उनमें सभी नागरिक शक्तियां होंगी और सैन्य शक्तियां होंगी। इसमें गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड विलियम बेंटिक भारत के पहले गवर्नर जनरल बने, है ना। ये हैं भाई लॉर्ड विलियम बेंटिक, देख लीजिए इनको। कभी-कभी पता है ऐसे पिक्चर्स दे दी जाती हैं और पूछ लिया जाता है, चार आपको ऑप्शन दिए जाएंगे और पूछेंगे कि ये कौन है, तो आप फेस वाइज भी याद रखें। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है संपूर्ण ब्रिटिश भारत की अन्य की अन्य विधायी शक्तियों के साथ भारत का गवर्नर जनरल नियुक्त किया गया। इसके बाद कंपनी विशुद्ध रूप से प्रशासनिक निकाय बन गई। चलिए अब अगला अधिनियम है चार्टर्ड अधिनियम 1853 अधिनियम। इसकी क्या विशेषताएं हैं इनके बारे में जानते हैं। गवर्नर जनरल काउंसिल के अलग, देखिए इसमें क्या हो गया कि गवर्नर जनरल काउंसिल हैं, इनके विधायी और कार्यकारी कार्य ये क्या हो गए, अलग हो गए, मतलब अलग इनको अलग ये कार्य दे दिए गए, है ना। इसके बाद इसके बाद क्या हुआ कि मिनी संसद के रूप में कार्य करने के लिए एक अलग छह सदस्य भारतीय विधान परिषद के लिए प्रदान किए गए। मतलब एक छोटा संसद बनाया गया जिसके लिए कितने सदस्य दिए गए, छह सदस्य अलग दिए गए, है ना। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है भारत के लिए भारतीय सिविल सेवा के लिए खुली प्रतियोगिता प्रणाली की भी व्यवस्था की गई। जैसे अभी हमारे यहाँ है सिविल सेवा, वैसे ही यहाँ गवर्नमेंट ऑफिसर बनने के लिए इन लोग को प्रतियोगिता परीक्षाओं में रहने के लिए या खुली इन लोग को प्रतियोगिता प्रणाली की व्यवस्था की गई। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है नेक्स्ट पॉइंट है भारतीय विधान परिषद में स्थानीय प्रतिनिधित्व पेश किया, है ना। छह सदस्यों में से चार को मद्रास, बॉम्बे, बंगाल और आगरा की स्थानीय सरकारों द्वारा नियुक्त किया जाना है। मतलब कि जो छह सदस्य हैं उनमें से चार को मद्रास, बॉम्बे, बंगाल और आगरा की जो सरकारें हैं वो नियुक्त करेंगी।
चलिए नेक्स्ट है भारत के नियम 1858 से 1947 ब्रिटिश क्राउन रूल। इसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में चर्चा करेंगे। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी और समझ में भी आया होगा, है ना। तो इसलिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे हमारा जो नेक्स्ट पार्ट आने वाला है उसका नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। धन्यवाद।